बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम डिस्कस कर रहे हैं numericalanalysis 1, उसका लेक्चर हमारे पास 29 है। हमारे चैनल का नाम Asif Mahmood AP Mathematics है। यहाँ पर FSc, BS, BSc, MSc Mathematics को डिस्कस किया जाता है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और आगे शेयर करें। आज हम very very important curve discuss करेंगे, fitting of a curve y is equal to a x की पावर b। यहाँ नोट करें a b हमारे पास कांस्टेंट वैल्यूज हैं, यानी कांस्टेंट है। x और y यहाँ पे हमारे पास क्या है, वेरिएबल। तो अगर आप देखें y is equal to a x की, y is equal to a x की पावर b, यहाँ पे हमारे पास वेरिएबल की पावर क्या है, कांस्टेंट। तो इसको आप कैसे, इसको आप फिट करेंगे कर्व को, a is equal to x की पावर b। तो क्या करें, इसका लॉग लें, taking, taking log on both sides। तो log of y log of a x की पावर b। देखें अगर आप log of a b लें, दो नंबर क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई, तो क्या होगा log of a plus log of b। तो इसको लिखें आप log of a plus log of x की power b log of y, log of y is equal to log of a। आपको पता है ये कांस्टेंट, आपने रूल पढ़ा हुआ है कि log of a की पावर n, जो पावर होती है वो क्या बन जाती है, multiple n log of a। तो इसको लिखें आप b log of x। तो मैं इसको कैपिटल Y बोल देता हूँ, इसको मैं कैपिटल A के इक्वल ले लेता हूँ और इसको मैं कैपिटल X के इक्वल ले लेता हूँ, कैपिटल X। तो देखें मैंने log of small y को मैंने ले लिया कैपिटल Y के इक्वल, और log of a को मैंने लिख बोल दिया कैपिटल A के इक्वल, और log of small x को मैंने ले लिया कैपिटल X। ये स्मॉल एक्स वाई हैं और ये कैपिटल एक्स वाई हैं। इसका मतलब ये कैपिटल Y और इसको मैंने कैपिटल A बोल दिया और इसको मैंने इतने को मैंने कैपिटल X बोल दिया। तो इसका मतलब जब आप यहाँ से a की वैल्यू निकालेंगे, यानी log of a is equal to capital A, तो क्या लेंगे, एंटी लॉग ऑफ a, यानी कैपिटल A की वैल्यू निकाल के जब एंटी लॉग लेंगे वो किसकी वैल्यू आ जाएगी, स्मॉल ए की। तो हमारे पास जो इक्वेशन आई y is equal to a plus b x। अब हम निकालेंगे इसकी नॉर्मल इक्वेशंस। नॉर्मल इक्वेशन अगर आप देखें तो ये हमारे पास स्ट्रेट लाइन है, यहाँ x और y की पावर क्या है, 1 1। तो देखें पहली नॉर्मल इक्वेशन कैसे निकालते हैं, इसका समेशन लेते हैं। समेशन, ये सॉरी कैपिटल Y है, और ये कैपिटल एक्स, ये लिखा हुआ मैंने y is equal to A plus B, यानी हमारे पास जो इक्वेशन आई, हमारे पास जो मैंने इक्वेशन ली, ज़रा इसको क्लियर कर लें, जो इक्वेशन बनी हमारे पास capital Y is equal to A plus sorry small b into capital X. जब आप इसकी नॉर्मल इक्वेशन फाइंड करेंगे तो देखिए नॉर्मल इक्वेशन कैसे निकालते हैं। पहले हम करते हैं इसका समेशन, सम लेते हैं समेशन वाई, और जब आप कांस्टेंट का समेशन लेंगे एन समेशन ए, इसका मतलब है कि ये n time I is one to N, ये कितना टाइम हो रहा है एन टाइम ऐड, A plus A plus A plus up sound, ये कितने टाइम ऐड हो रहा है एन टाइम, तो साथ क्या लिखते हैं एन ए। जब आप समेशन अप्लाई करें जो कांस्टेंट वैल्यू होती है उसके साथ क्या आ जाता है एन ए, तो plus B constant summation of X. ये हमारे पास आ गई फर्स्ट नॉर्मल इक्वेशन, इसको बोलेंगे ए वन। अब इसको किससे मल्टीप्लाई करेंगे एक्स से, समेशन कैपिटल एक्स से, समेशन एक्स वाई, जो यहाँ वेरिएबल लिखा होता है बेटा उससे मल्टीप्लाई करते हैं। समेशन है जो इंडिपेंडेंट होता है, समेशन एक्स वाई, जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे वेरिएबल एक्स से तो जो एन है वो किसमें चेंज हो जाएगा समेशन में, समेशन एक्स। बेटा कांस्टेंट के लिए समेशन की जगह पे एन लिखते हैं और वेरिएबल के लिए ये समेशन का साइन डालते हैं। A summation X plus B summation X square. तो देखें हमारे पास मैंने बताया था कि जो ये आपके पास स्मॉल ए है, या उसको मैंने आप लिखा था small A is equal to capital A. अगर आप यहाँ से स्मॉल ए की वैल्यू निकालेंगे तो ये तरह अगर क्या बन जाएगा anti log of capital A. देखिए हमें जो डाटा गिवन होगा स्मॉल एक्स स्मॉल वाई में होगा। जब हम लॉग ऑफ स्मॉल एक्स का लॉग लेंगे उसको हमने किसके बराबर लिया कैपिटल एक्स के। जब हम लॉग ऑफ स्मॉल वाई का लेंगे उसको हमने लिया कैपिटल वाई के इक्वल। तो देखिए हमारे पास नेक्स्ट जो है इसकी मैंने यही दो नॉर्मल इक्वेशन निकाल के मैंने अभी आपको शो की। हमारे पास वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमने ये कर्व फाइंड करनी है, हमें एक्स गिवन है और वाई की वैल्यू गिवन है। आपने पढ़ा था कि जो आपके पास कैपिटल एक्स था वो स्मॉल लॉग ऑफ एक्स के इक्वल आया था, जो कैपिटल वाई था वो लॉग ऑफ स्मॉल वाई के इक्वल, और जो आपके पास कैपिटल ए था वो लॉग ऑफ स्मॉल ए के इक्वल। तो अब आप देखें, अब आप जब फाइंड करेंगे कैपिटल तो क्या करेंगे एक्स का लॉग। देखें ये आपके पास एक्स की वैल्यू है, ये आपके पास वाई की। तो देखें आप क्या लेंगे लॉग ऑफ एक्स, वो किसके बराबर है कैपिटल एक्स के। तो लें टू का लॉग लेंगे तो वैल्यू आएगी point three zero one, three का लॉग लेंगे point four double seven one, four का लॉग लेंगे point six zero two one, five का लॉग लेंगे point six double nine zero, six का लॉग लेंगे point double seven eight two.
आप देखें, ये अब जो कैपिटल वाई है वो किसके बराबर है? लॉग ऑफ़ वाई के। आप क्या करेंगे? लॉग वाई। आप क्या करें? लॉग वाई लेंगे, वो किसके बराबर है? कैपिटल वाई के। 8.3 का लॉग लेंगे कैलकुलेटर से, point nine one nine one. Fifteen point four का लॉग लेंगे, one point one eight seven two. Thirty three point one का लॉग लेंगे, one point one nine eight. Sixty five point two का लॉग लेंगे, one point eight one four two. Twelve one twenty seven point four का लॉग लेंगे, two point one zero five two. अब आप देखें, आपने किसका लेना स्केयर? कैपिटल एक्स का। आप लेंगे कैपिटल एक्स, ये है आपके पास। क्या करेंगे? Point three zero one zero का स्केयर लेंगे तो आंसर आएगा point zero point zero nine zero six. फिर आप स्केयर करेंगे, point four double seven one का स्केयर लेंगे तो वैल्यू आपके पास आएगी पॉइंट डबल टू सेवन। फिर आप इसका स्केयर करेंगे, वैल्यू ये आएगी। कैलकुलेटर पे इसका स्केयर करेंगे, ये वैल्यू आएगी। इसका आप स्केयर करेंगे तो वैल्यू ये आएगी। आप देखें अगली बात, आप मल्टीप्लाई करेंगे कैपिटल एक्स वाई को। ये कैपिटल एक्स है और ये कैपिटल वाई, इन दोनों टेबल को आपस में मल्टीप्लाई करें। मल्टीप्लाई करें point zero point three zero one zero multiply point nine one nine one answer ये आएगा। Point four double seven one को मल्टीप्लाई करेंगे, यानी इस वैल्यू को इससे मल्टीप्लाई करेंगे आंसर ये आएगा। इसको इसके मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर ये आएगा। इनको आपस में आप क्या करेंगे? मल्टीप्लाई। देखिए ये सारा काम हमने क्यों किया, हमें इसमें देखिए डाटे में एक्स का स्केयर भी चाहिए, एक्स वाई की मल्टीप्लिकेशन भी चाहिए और लॉग ऑफ एक्स भी आ रहा है और लॉग ऑफ वाई। अब हमारे पास ये नॉर्मल इक्वेशन है जो मैंने अभी आपको निकाल के बताई थी। कैसे? हमारे पास जो वैल्यू आई थी वो आया था y is equal to A plus B X. पहली नॉर्मल इक्वेशन के इसका समेशन लेंगे, summation capital Y N A plus B summation capital X. तो वैल्यू उठा के पुट करें, ये देखें वाई, ये वाई की वाई है, या जब आप इसका वाई है कैपिटल वाई है, जब आप इसको सब वैल्यू को आप ऐड करेंगे तो क्या आएगा? समेशन वाई। ये सारी वैल्यू कैपिटल एक्स की हैं, इन तमाम वैल्यू को आप जब कैलकुलेटर से ऐड करेंगे तो साथ क्या आ जाएगा? एक्स के समेशन एक्स। ये वैल्यू है समेशन एक्स स्क्वायर की, ये वैल्यू है summation capital X capital Y की। उठा के वैल्यू पुट करें, एन कितना है? One two three four five. देखें value one two three four five, इसका मतलब एन हमारे पास क्या आ गया? फाइव। पुट करें एन की जगह पे फाइव, फाइव ए। फिर आप पुट करें वैल्यू समेशन एक्स की वैल्यू, ये देखें two point eight five seven four B is equal to summation Y की value seven point five four double five. इस तरह समेशन एक्स की वैल्यू, समेशन एक्स की value two point eight five seven four A plus B as it आ गया समेशन एक्स स्क्वायर की value one point double seven four nine is equal to summation X Y four point double six double four. अब क्या करेंगे, कैपिटल ए और बी स्मॉल बी की वैल्यू निकालने के लिए इसके कॉफिशेंट को इससे मल्टीप्लाई और इसके कॉफिशेंट को इससे मल्टीप्लाई, ताकि दोनों कॉफिशेंट क्या हो जाएं, इक्वल। तो इनको बराबर करने के लिए इक्वेशन वन को हम मल्टीप्लाई करेंगे 2.8574 से, इक्वेशन टू को मल्टीप्लाई करेंगे फाइव से। तो मल्टीप्लाई करेंगे, ये हमारे पास उसके क्या आ जाएंगे, रिजल्टेंट। इनको बाद में क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट। ये सेम है, नेगेटिव पॉजिटिव कैंसिल। इस वैल्यू में से इस वैल्यू को माइनस करेंगे, minus point seven zero nine eight B, twenty one point five six zero five minus two three point three double two, ये वैल्यू आएगी। नेगेटिव से नेगेटिव कैंसिल, इसको उधर क्या कर दें, डिवाइड। जब आप डिवाइड करेंगे तो बी की वैल्यू आएगी two point four eight one seven. तो नेक्स्ट ये जो बी की वैल्यू है, ये बी की वैल्यू हम इक्वेशन नंबर वन में पुट कर देंगे। Put b is equal to b is equal to point four eight one seven in equation one. जब आप बी की वैल्यू उठा के यहाँ पुट करेंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई करें, उधर जाकर क्या कर दें, इधर क्या कर दें, इसको साथ ही माइनस, दोनों को मल्टीप्लाई करें, ये पॉजिटिव है, इधर आकर क्या हो जाएगा, नेगेटिव। तो आंसर क्या आएगा, point four six zero nine. इसको फाइव पे क्या कर दें, डिवाइड। ए की वैल्यू आ गई point zero nine double two. आपने लिखा था कि लॉग ऑफ ए बराबर था कैपिटल ए के, तो इधर अगर एंटी लॉग हो जाएगा, A is equal to anti log of capital A. तो देखें A is equal to anti log of capital A, तो कैपिटल ए की वैल्यू क्या है, point zero nine double two. जब आप कैलकुलेटर से एंटी लॉग लेंगे तो ए का आंसर आएगा one point two three six five. देखिए हमारे पास ए की वैल्यू भी फाइंड कर ली हमने, स्मॉल ए की और स्मॉल बी की। जो हमारे पास स्मॉल ए की वैल्यू आई one point two three six five, जो वैल्यू स्मॉल बी की आई two point four eight one seven. हमारी जो रिक्वायर्ड इक्वेशन है वो क्या थी, y is equal to A x की पावर बी। तो आप देखें ए की वैल्यू आपके पास क्या है, यहाँ पुट कर दें one point two three six five x की पावर बी, बी की आपके पास वैल्यू क्या है two point four eight one seven. ये हमारे पास रिक्वायर्ड लाइन है फिटिंग ऑफ अ कर्व। ये आपके पास जो टॉपिक मैंने डिस्कस किया ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अगर इसमें कोई आपके साथ मसला हो, कोई इशू हो, तो आप उसे डिस्कस कर सकते हैं।